नमस्कार साथियों, मैं मुकेश कुमार ढाका सुजानगढ़ से आपका मेरे YouTube चैनल पर स्वागत है। वीडियो को देखते रहिए, अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, शैक्षिक प्रबंधन में आज का जो टॉपिक है वो है ICT, ई मित्र, ई गवर्नेंस और राज शिक्षा। इसमें हम देखेंगे ICT यानी इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी। ये एक बहुत बड़ी क्रांति है। तो सूचना और संचार प्रौद्योगिकी के प्रयोग से सरकार अपनी योजनाओं का लाभ जो है आम जन तक पहुंचा सकती है। इसमें ICT जो है, ICT का ही हिस्सा ई गवर्नेंस है। ICT होगी तभी तो ई गवर्नेंस होगा। यानी सरकार जो है अपने लाभों को इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से आम जन तक पहुंचाएं, उसको ई गवर्नेंस बोलते हैं। ई गवर्नेंस के तहत सरकार जो है वो उसका ये, ये दायित्व बन जाता है, वो कोशिश करती है कि उसकी जो योजना है उसमें पारदर्शिता हो, भ्रष्टाचार मुक्त हो और आम जो जनता है वो उनको इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से उनको देख सकें, योजनाओं को समझ सकें। इसी का स्वरूप है ई मित्र और शाला दर्पण। इसमें हम बात करें आगे कि पहले हम बात करते हैं ई मित्र की, कि ई मित्र जो है वो कब प्रारंभ हुआ। तो देखिए साथियों, ये आपको याद रखना है, इसका शुभारंभ हुआ 2 मार्च 2002 जयपुर से। 2002, मित्र, मित्र में दो अक्षर हैं तो 2002 याद रखना, जयपुर से। फिर संपूर्ण राजस्थान में इसको विधिवत रूप से पूरे राज्य में 2006 में ये शुरू हुआ। इसका उद्देश्य क्या है ई मित्र का? आम जनता को सूचना प्रौद्योगिकी के माध्यम से सुविधाएं प्रदान करना इसका उद्देश्य है। यानी कि इसके माध्यम से आम जनता को, ग्रामीण हो चाहे वो शहरी हो, उसको बहुत सारी सुविधाएं मिल गई हैं। कैसे मिल गई है, इसके पहले हम नाम देख लेते हैं। शहरी क्षेत्र में इसको ई मित्र, देखो शहर के पढ़े लोग पढ़े लिखे होते हैं तो ई मित्र और लोक मित्र भी बोलते हैं। गांव जो है, गांव के भी पढ़े लिखे होते हैं, ऐसी बात नहीं है। गांव जो है, गांव के जो गांव में इसको ग्रामीण क्षेत्र में CSC यानी कॉमन सर्विस सेंटर या जन मित्र कहा जाता है। ग है पहला अक्षर और दूसरा अक्षर ज है, तो ग्रामीण क्षेत्र में जन मित्र या CSC common service centre कहा जाता है। यह PPP मॉडल पर आधारित होता है, अर्थात पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, यानी कि पब्लिक यानी कि सरकारी, प्राइवेट यानी निजी। तो इसमें ये योजना सरकारी है, सरकारी काम होंगे इससे, मगर कोई निजी व्यक्ति, कोई भी जो व्यक्ति है वो कंप्यूटर, अगर उसके पास कंप्यूटर और इंटरनेट है और वो प्रिंटर है, तो इन सब सुविधाओं के साथ में वह दुकान लेके किराए की और सरकार से सिक्योरिटी जमा करा के अनुमति लेके और ई मित्र खोल सकता है। तो इससे रोज़गार भी मिलता है और इससे आम लोगों को सुविधाएं मिलती है। पहले बिजली का बिल भराने के लिए, पानी का बिल भराने के लिए लंबी लाइन में लगना पड़ता था वाटर वर्क्स या विद्युत विभाग के आगे। आजकल ऐसा सिस्टम नहीं है, अब आपको ई मित्र वाले को देना होता है। तो हम यहाँ पे देखते हैं ई मित्र की सेवाएं। ई मित्र जो है वो आ, ये देखिए, थोड़ा वीडियो भी साथ में चल रहा है, ये प्रयोग कैसा रहा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ई मित्र की सेवाएं जो हैं वो बिजली, पानी, टेलीफोन का बिल, जाति, मूल, आय प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, एलआईसी की किस्त, भर्ती, विभिन्न प्रकार की जो वैकेंसीज है गवर्नमेंट की, उनके आवेदन, जेडीए, जयपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी या हाउसिंग बोर्ड इत्यादि के जो बकाया शुल्क, यानी गवर्नमेंट से संबंधित जो काम है वो ई मित्र के द्वारा कंप्यूटर के माध्यम से किए जाते हैं, आप बखूबी जानते हैं। तो यहाँ याद रखने लायक चीज़ है 2002 सन। अब इसी में एक योजना चली एकल खिड़की या सुगम योजना, यानी एक ही विंडो, एक ही जगह जो है आपको सुविधाएं मिल जाएं। इसमें हम बात करें एकल खिड़की, तो इसकी शुरुआत हुई 1 अप्रैल 2011। देखिए नाम ही है एकल, तो 11 में एक एक, एकल खिड़की सुगम योजना। मित्र, ई मित्र में दो अक्षर है तो 2002। इसका उद्देश्य है डिजिटल हस्ताक्षर युक्त, यानी पहले साइन जो है अधिकारी खुद पेन से करने पड़ते थे, आजकल कंप्यूटराइज सेट होते हैं वो। तो आपने जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र बनाया होगा, या अभी आप First Grade में लगोगे तो आपको आवश्यकता पड़ेगी इनकी। तो डिजिटल हस्ताक्षर युक्त जाति मूल निवास प्रमाण पत्र के लिए जो है उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। तो ये हुआ अपने ई मित्र। अब हम बात करते हैं ई गवर्नेंस की। ई गवर्नेंस क्या है? ई गवर्नेंस जो है, ई गवर्नेंस की हम बात करें तो यहाँ पे देखिए, इसका उद्देश्य है जवाबदेही सरकार के द्वारा सूचनाओं को जनता तक अविलंब और न्यूनतम लागत पर उपलब्ध कराना, यानी सरकार एक तरह से ऑनलाइन हो जाती है। जो भी सरकार की योजनाएं हैं, जो डिपार्टमेंट है, वो सब अपने को वेबसाइट के माध्यम से मिल जाते हैं और जो योजनाएं वो अपने को आसानी से मिल जाती है। इसका शुभारंभ हुआ 15 अगस्त 2002। अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे उस समय, उन्होंने 2002 में इसकी घोषणा की कि जो है अधिकतम जो है कार्य ऑनलाइन होगा। इसी के चलते जो प्रोसेस है वो इस प्रकार से हुई।
कि इसमें ये हुआ, इसका जो चरण है वो ऐसे चला कि इसमें एक तो कंप्यूटरीकरण किया जाता है, जो भी कार्यालय वहाँ कंप्यूटर प्रिंटर की सुविधा दी जाती है, और उसके अलावा नेटवर्किंग और वेबसाइट बनाना, जो विभाग है चाहे वो पुलिस वाला हो चाहे कोई सा भी विभाग हो, और संप्रेषण यानी कि जो आदेश है उनको अपलोड करना, डाउनलोड करने की सुविधा देना आदि सब इसमें किए जाते हैं। तो आप देखते हैं कि शिक्षा विभाग के आदेश वेबसाइट पे आते हैं, उनको आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्रक्रिया इसकी क्या रहती है, एक तो जी टू जी मतलब गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट यानी सरकार से सरकार के द्वारा। दूसरा होता है इसमें जी टू सी, गवर्नमेंट से सिविल यानी सरकार और नागरिकों के बीच। जी टू ई सरकार और एम्प्लॉय यानी कर्मचारी के बीच। जी टू बी यानी गवर्नमेंट और बिजनेस, व्यापारी या व्यवसायी के बीच। तो आपको ध्यान में रहे ICT का ही ये भाग है ई गवर्नेंस, और इसी का भाग है ई मित्र, जैसे शाला दर्पण, शाला दर्शन, शाला सिद्धि। ये तीनों क्या है? शाला दर्पण, शाला दर्पण जो है वो कक्षा बारह तक की जो विद्यालय है उनमें चलता है। शाला दर्शन जो है वो एक से आठ तक, एक से पाँच और एक से आठ तक का जो रिकॉर्ड है विद्यार्थियों का डेटा, उनका पूरा विवरण इसमें रखा जाता है। शाला सिद्धि जो है, शाला सिद्धि में टोटल जो विवरण है शाला दर्पण शाला दर्शन से जुड़ा हुआ, जिसमें कर्मचारियों का, रिजल्ट का और का, ये साल में एक ही बार जो है इसको अपडेट करना होता है। बाकी शाला दर्पण शाला दर्शन जो है वो प्रति माह अपडेट होते हैं। और ईजी के तहत सेवाएं यानी जो ये है ई गवर्नेंस, इसके तहत क्या क्या सेवाएं जो है वो उपलब्ध करवाई जाती है। तो इसमें देखिए भामाशाह है जो योजना है, उदाहरण ले सकते हैं हम, बहुत सारी योजनाएं, मगर कुछ एग्जांपल्स। एसएसओ, एसएसओ का भी अलग से प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि अब की बार आपके सारे फॉर्म एसएसओ से भरे गए, एसएसओ आईडी। तो एसएसओ का पूरा नाम है सिंगल साइन ऑन। इसके वेबसाइट है W W W S S O dot Rajasthan dot G O V dot in. इसका भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ई गवर्नेंस जो है इसके लिए वेब पोर्टल है राज दर्पण, ये आप ध्यान में रखें, राज दर्पण। अब हम बात करते हैं राज शिक्षा टॉपिक की। राज शिक्षा जो टॉपिक है, राज शिक्षा की हम बात करें तो ये एक वेबसाइट है। वैसे पहले इसका rajshiksha डॉट जी ओ वी थी, पहले जो website W W W dot rajshiksha dot G O V dot थी, अब उसका नाम बदलकर सरकार ने W W W dot education dot Rajasthan dot G O V dot in कर दिया है। यह एक वेबसाइट है जो R I C L आर आई सी एल का मतलब हुआ राजकॉम इंफॉर्मेशन सर्विस लिमिटेड। यह सरकार के द्वारा नियंत्रित एक कंपनी है जो सॉफ्टवेयर वगैरह डेवलप करती है। तो ये जो है वेबसाइट, ये आर आई एस एल के द्वारा तैयार की गई है। कौन सी? एजुकेशन वाली, राज शिक्षा वाली। तो अब एक दो नाम और आप चलते हैं, जैसे आर के सी एल डिप्लोमा चलता है, इसकी फुल फॉर्म आपको बताते दे देते हैं। Rajasthan knowledge of computer learning. R S C I T course होता है Rajasthan state certificate in information technology. I C T का पूरा नाम है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। तो साथियों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अब इस टॉपिक से जुड़े हुए जो लगभग 40 से अधिक प्रश्न है उनको हम देखते हैं।
तो इसी टॉपिक के हम 40 प्रश्न देखते हैं करीब। राजस्थान में ई मित्र की स्थापना कब की गई? तो मित्र दो अक्षर, तो कब होगी? 2002। कौन सा सही नहीं है ई मित्र के बारे में? तो ई गवर्नेंस की परियोजना है, ग्रामीण क्षेत्र केंद्रित है, मोहल्ले के लोगों के लिए है, साधारण लोगों के लिए है। तो ये जो है सही नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र केंद्रित। ग्रामीण या शहरी से मतलब नहीं है, दोनों जगह है ये। इसका उद्देश्य ही ई गवर्नेंस की परियोजना है। ये मोहल्ला हो, गली मोहल्ले के लोग हैं, वो वहाँ जाके अपना बिजली पानी का बिल वगैरह भरा सकते हैं, अन्य काम कर सकते हैं जो इंटरनेट से जुड़े हुए हैं। ई मित्र को किस परियोजना के अंतर्गत चलाया जाता है? ई गवर्नेंस। एकल खिड़की या सुगम योजना कब प्रारंभ की गई बताइए? 1 अप्रैल 2011। नाम ही है ना एकल, तो एक एक ग्यारह, तो एकल खिड़की योजना। विकास के आधार पर अवरोही क्रम में क्या है? ये क्वेश्चन भी शायद आया हुआ है। ई मित्र, ई सरकार, ई प्रशासन, आईसीटी। तो यहाँ पे देखिए आईसीटी का ही ये सारा का सारा हिस्सा है, तो पहले आ जाएगा आईसीटी। ई मित्र सबसे छोटा स्तर है, यानी आईसीटी का एकदम ग्रामीण स्तर पर, तो एक लास्ट में आ जाएगा। <coughs> और ई सरकार और ई प्रशासन ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित सेवा है सीएससी कॉमन सर्विस सेंटर या जनमित्र। राज्य में जन्म मृत्यु पंजीकरण को ऑनलाइन करने हेतु 1 जनवरी 2014 से किस पोर्टल की शुरुआत की गई? पहचान पोर्टल। निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ ई गवर्नमेंट जो है वो निर्णय नहीं है, ये सही नहीं है। ई गवर्नमेंट एक प्रक्रिया है, इसमें भागीदारी होती है, इसमें परिणाम आता है, इसलिए ये सही नहीं है।
कौन सा सही नहीं है? ई गवर्नेंस का उपयोग, तो देखिए इसका उपयोग जो है मॉनिटरिंग की सुविधा में सुधार लाएगा, बिल्कुल। ई गवर्नेंस से क्या होता है, वेबसाइट के माध्यम से मॉनिटरिंग होती है। जैसे शाला दर्पण है तो उसमें हर महीने हाजिरी चढ़ानी होती है, तो एक मॉनिटरिंग हो रही है ना विद्यार्थियों की। जन कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन हो रहा है। चौथा देखिए, सरकार के संभाग को उजागर कर जनता के हित को बढ़ावा दिया जा रहा है। यहाँ है कि जीवन में गुणवत्ता में सुधार लाएगा और सामाजिक और आर्थिक भेद मिटाएगा। तो सामाजिक और आर्थिक भेद कोई योजना मिटा सकती है सरकारी, मगर ई गवर्नेंस यानी इंटरनेट का जो इस्तेमाल है, यानी जो चीज़ अपने को जो फाइलों में पड़ी थी बातें, जैसे आप बैंक में जाते हैं देखते हैं पहले पुराने खाते होते थे, लिखित में होता था रजिस्टर, आजकल सब कुछ ऑनलाइन है, तो ऑनलाइन से सुविधा हो गई है लोगों के लिए, पारदर्शिता बढ़ी है इससे। देश के अंदर ई शासन की नींव रखना एवं इसके सतत विकास के लिए किसकी स्थापना की गई है? तो ये है एन ई जी पी की स्थापना इसमें की गई है, national e governance programme N E G P. प्रशासन के कार्यों में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी का प्रयोग कहलाता है ई गवर्नेंस। सरकार और नागरिक यानी सिविल के बीच जो आदान प्रदान है उसको क्या कहते हैं? जी टू सी, गवर्नमेंट से सिविलियंस के बीच। ई गवर्नेंस की विविध क्रियाओं में जी टू ई से क्या तात्पर्य है? यानी government to E for employee, employee यानी कर्मचारी, तो सरकार और कर्मचारी के बीच में जो प्रोसेस होगी वो ये होगी। ई प्रशासन के रूप में किस वर्ष को भारत सरकार ने ई गवर्नेंस वर्ष घोषित किया है? तो यहाँ पे 2001 के बजाय 2002 होगा। देवांग मेहता ने देवांग देहा देवांग मेहता ने ई गवर्नेंस को कहा है स्मार्ट गवर्नेंस। शासित का शासित द्वारा और शासित के लिए है ई गवर्नेंस। शिक्षा विभाग राजस्थान की आधिकारिक वेबसाइट है rajshiksha dot G O V dot in. अब इसका जो नाम बदल दिया गया वो भी वीडियो मैंने आपको बता दिया है, राजस्थान पहले इसमें आ गया है। ई मित्र में कितनी सेवाओं का संचालन हो रहा है? 200 से अधिक। कितने ई मित्र संचालित हैं? चालीस हजार से अधिक। ये अनुमानित आंकड़े हैं। राजस्थान में आईटी मंत्री कौन है? सीएम खुद है। एनसीईआरटी के द्वारा बाईसवां अखिल भारतीय बाल शैक्षिक दृश्य श्रव्य महोत्सव व आईसीटी मेला कहाँ आयोजित किया गया? भोपाल।
बाईसवें ICT मेले में इंटरएक्टिव मोबाइल ऐप्स के लिए best new media ICT award किसे मिला? सुरेंद्र तेतरवाल व सुरेश ओला। एक आप ध्यान में रखें, ICT के मामले में भारत स्तर पर ज़्यादा, भारत स्तर पर ज़्यादातर पुरस्कार राजस्थान को मिलते हैं। राज्य स्तर पर ई मित्र की सेवाएं प्रदान की जा रही है राज कॉम्प द्वारा। राज शिक्षा की वेबसाइट को डिजाइन संवर्धन किया गया है, ये जो है इसमें आर आई एस एल, ये भी ये वही है राजकॉम वाली जो वेबसाइट है वही है ये। और हम बात करते हैं ई मित्र परियोजना अंतर्गत जयपुर में आंकड़ा केंद्र स्थापित किया गया <clears throat> 2009 में। राज्य स्तर पर ई मित्र सेवाएं प्रदान की जा रही हैं राजकॉम्प द्वारा। एन ई जी पी क्या है? नेशनल ई गवर्नेंस प्रोग्राम। राष्ट्रीय ई प्रशासन कार्यक्रम का शुभारंभ कब हुआ? एन ई जी पी का तो ये शुभारंभ कब हुआ? 15 अगस्त 2002। ई गवर्नेंस परियोजना के विषय में निम्नलिखित में से सत्य कथन कौन-कौन से हैं? तो सत्य कथन की बात करें तो इस परियोजना के तहत नागरिक सेवा केंद्रों की स्थापना की गई है, सी एस सी, मुख्यतः गांवों में। 2003 से 7 तक एन ई जी पी पर 25,000 करोड़ रुपए व्यय किए गए। सी एस सी हेतु D O I T and C द्वारा department of I T and communication RAJCOMP को अधिकृत किया गया है। तो तीनों ही बातें सही है। सी एस सी परियोजना राजस्थान में कब प्रारंभ हुई? तो यहाँ हो जाएगा 2002। ये वही है ई मित्र सी एस सी। ई मित्र या सी एस सी कियोस्क संचालन हेतु आवश्यक सॉफ्टवेयर है। इसको कियोस्क बोलते हैं, वो जो दुकान होती है ना वो। तो इसके लिए आवश्यक सॉफ्टवेयर की बात करें तो ये इधर है सॉफ्टवेयर। इसके लिए Java, O M T tool, Internet Explorer इत्यादि, विनर, ये सब। ई मित्र सी एस सी कियोस्क हेतु आवश्यक हार्डवेयर का समूह है। तो हार्डवेयर क्या क्या चाहिए? मोडेम, प्रिंटर, कंप्यूटर, वेबकैम। आप जानते हैं आपने कोई ना कोई ई मित्र वाले से तो काम पड़ा ही है, फॉर्म भरा होगा, तो वो सारी चीज़ें आप वहाँ देखते हैं, वही है। ई गवर्नेंस के अंतर्गत सम्मिलित है ई मित्र, सी एस सी, ए व बी दोनों। तो क्या होगा? ए और बी दोनों। ई गवर्नेंस में उपलब्ध सेवाएं हैं सभी है, G to C, B to C सारी।
जी टू सी के अंतर्गत सम्मिलित सेवाएं हैं गवर्नमेंट से सिविल, तो सिविल यानी नागरिकों के बीच तो आवासन मंडल, शिक्षा, कृषि सभी आ जाएगी। ई गवर्नेंस के अंतर्गत बी टू बी सेवाओं का तात्पर्य है व्यावसायिक सेवाएं यानी business to business. E governance के अंतर्गत प्रयुक्त D O department of IT and communication का तात्पर्य है सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग। डिपार्टमेंट ओ यानी of IT information technology and communication यानी संचार का विभाग। जिला ई गवर्नेंस समिति में सम्मिलित है ए एक और दो यानी जिला कलेक्टर, उपखंड अधिकारी, एसडीएम, तहसीलदार, बीडीओ, विकास अधिकारी आदि। यानी ये जो राजकीय अधिकारी है ये ये होंगे, ये जो नेता लोग हैं ये इसमें नहीं होंगे। अगली हम बात करते हैं D O I T and C के विषय में सत्य कथन है एक दो तीन सभी। राज ऑनलाइन इस विभाग द्वारा संचालित संस्था है। यह राज्य सरकार की तरफ से ई गवर्नेंस के पूर्ण समन्वय के रूप में कार्य करता है, पूर्ण समन्वय के रूप में कार्य करता है और ई गवर्नेंस योजना का शीर्षस्थ विभाग है तीनों। प्रारंभिक एवं माध्यमिक शिक्षा विभाग राजस्थान की अधिकृत वेबसाइट है राज शिक्षा। राज शिक्षा की वेबसाइट को डिजाइन और संवर्धन किया जा रहा है आर I S L के द्वारा। इसकी फुल फॉर्म मैंने बता चुक मैं बता चुका हूँ आपको और इस वेबसाइट का नया नाम भी आपको बताया जा चुका है। तो साथियों ये लगभग चालीस परसेंट थे और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।